पर्मानंद, तुमने जितना बताया था, ये उत्पाद उससे कही अधिक प्रसन्नसा के योग है महराहज, मैं प्रसन्न हूँ, ये अपना सारा धूद, दही, घी, माकन और अपना सब कुछ तुम्हें देने का वचन दे चुके हैं महराज, अगली बार की अग्रिम धनराशी मिल जाती तुम्हें इन्हें अग्रिम धनराशी नहीं दी क्या पर्मानन दी थी, वो इस बार की थी, अगली बार की इस बार, उस बार, कितनी बार, वो अग्रिम धनराशी अवश्य थी और आंशिक नहीं, पूरा भुक्तान था वो अब तुम सब को बिना कोई मुल्य लिये, जीवन भर, अपना सारा दूद, दही, घी, माखन, अपना सब कुछ लेकर मतुरा आना होगा मेरी तरफ क्या देख रहे हो, यही तो तय हुआ था अमारी बीच, और आप लोगों ने तो नारायन को साक्षी मानकर शपद मिली थी नहीं, नहीं, महाराज, यह तो असत्य है, व्यपारीजी सही बात ना बता रहो है महाराज, आप स्वयम विचार करो, जीवन भर के दूद, दही, घी, माखन का मुल्य इत्तो कम कैसे हो सकतो है भला यह तो नारायन की शपद लेने से पहले सोजना चाहिए था महाराज, महाराज, यह आन्या है महाराज मेरे ही महल में, पूरी राजसभा के सामने, मेरे विश्वास पात्र पर और मुझ पर आरोप लगा रहे हो यह क्या कर रहे हो? आप क्या कर रहे हो? वो करकर चन्निक पात थोड़ी प्रतिक सा खंडी चाहिए नारायन को भूख, खाने दो दो पर तुम तो नारायन नहीं हो लल्ला, लल्ला जे तुने क्या करो? चमा कीजेगा, महराज भूल मेरी ही है, महराज बात चैहे कि जब से इसे पता चलो कि आज इक आदसी है तब से जे नारियल के लड़ू मांग रहा था वो समय के अभाव के कारण में ना दे पाई मैं, मैं दूसरे नारियल और गुल ले आती हूँ चलिए तो इत्ता भी अपने मन को ना रोक सकता ना लल्ला कहीं थी ना महराज के जाने के बाद बना दूंगी लड़ू जानकी सीगर दूसरा नारियल कस के ले आ और गुड भी, चीक है जब कोई घर में आतो है तो ऐसा व्यवहार अच्छा लगतो है क्या मैंने क्या करो महिया मैंने क्या करो महिया इससे तो बड़ा सयाना बनतो है हाँ और आज कभी महराज के हाथ में लोटा दे रहो है कभी इतने बड़े ब्राह्मन देवता को ग्यान दे रहो है और अब भॉक का लट्टू भी खा गाओ चुप चाप यहां सांधी से बेंट जाओ और हिल्यों मती कोई बुलाए तो भी गाजाओ कोई बुलाए तो वो अन्य बात है लाला उससे पहले हिल्यों भी मती हाँ नहीं तो भाबी जे लिए जानकी ध्यान रखियो जे चायन आयासे ओ मया की पहरे धर ऐसे क्या देख रही हो तुझे ही देख रही हूँ पहरे सतानी करतो है और पहरे ऐसे सीधा बनतो है इसे कच्चु किया ही ना हो दोने सीधा ही तो हूँ मैं अच्छा सब पतो है मुझे तेरी चलाकी पात तो मैं फसा करी यह से निकल जाना चाहतो है न ना ना मैं अपने मैया का आग्ये का रहूँ जब तक कोई बुलाए को ना यही बैठ रहूंगो चाय लड़ू खानी का कित्टा भी मन क्यों ना करे विलंब के लिए शमा प्रभू यह बालक अबोध है बातें बड़े बड़े करता है परंतु नहीं जानता कि क्या करना चाहिए क्या नहीं पधारिये प्रभू वो ग्रहन कीजिये प्रभू चांची दो में सुमना वो मुझे बुला रहे है कोई ना बुला रहे हुआ चुपचा बैठे रहे ना तो तरी महीं मुझे दाटेंगी मैया ने काई थि कोई बुलाय तो जा सकतो हूँ और महाराज केवल बुलारी ना रहे वलकि भोग ग्रहन करने के मुंती भी कर रहे है वेसे एक बात काउ हौँ तुम्हारे घर का मांखन बहुत स्वादिश था. तो तु स्विकार करने हुए, कि तु मेरे घर चोरी करने आया था? हाँ. जैसोदा भापी, देखो इस ते माल लियो, कि जैसे चोरी करने आया था? जेकागो! अरे! हेना रहा हैं, इस तो पसा दिया मुझे. होग चड़ाची तो भागवान को ठीक से, आनी के समय क्यों नहीं देते? अब इत्ती संग्रों रखना भी कटिन होगा. बड़ा शरार्ती बालक है ये, फिर आगया नाराइन की इच्छा से. बैदा आपकी इच्छा से आया हूँ. अब जब बुलाते ही हूँ माराज, तो थोड़ा समय दिया करो, फोग ग्रियन करने के लिए? मैंने तुम्हे कब बुलाया? अब भी तो फोकाल लगाई थी, आओ फोग ग्रियन करो. आओ विश्वसनिये, कैसा मूर्ख बालक है ये? तुम्हे क्या लगता है, कि तुम नारायन हो? जब भी तर कैसा आयो? उठ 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 लल्ला आ मैया, मैंने मना किया था न, वहाँ से उठने को? मैया, अपिने तो कही थी, कोई बुलाए तो जा सकतू हूँ मैं मैं इनके बुलाने पे ही यहां आयो हूँ पर मैंने तो श्री नारायन का आवाहन किया था मैया कहती है, छोटे बालक श्री नारायन का रूप होते है गाना, आज तो आती ही कर दी तुने महराज का अनुस्थान पूरा ना होने देगो तू रहने दीजे नंदराज, मैं ही जाता हूँ अपना अनुस्थान गाउं के मंदर में पूरा कर लूँगा ऐसा मती करो महराज आप अनुस्थान पूरा किये बिना चले जाओगे तो हमें बहुत पाप लगेगो आपके अनुस्थान में कोई विग्न ना पड़े मैं अभी दूसरी सामगरी लेके आती हूँ चल इसे तुम्हे रोईनी जिच्चि के हाँ छोड़ के आती हूँ चान किसे ना समलेगो जे या सुदा, आभी ना रुकेगो जे इसे मैं अपने दुभईया के हाँ लेकर जातो चल या किसी ने तुम्हारे साथ ना तो कोई अन्याय किया है और ना ही कोई धोका केवल वैपार किया है स्मरन करो क्या फुरण लिया था तुम सब में क्या उसमें किसी धनराशी का उलेख था नहीं था इसलिए आप उस प्रण के अनुसार तुम बिना कोई मूल ले लिए जीवन भर अपना सारा दूद दही घी और माखन अपना सब कुछ मुझे दोगे महराज ऐसा अत्याचा महराज अम पर क्रिपा कीजे महराज महराज हमारे पास ये दूद मांका नहीं है महराज हमें उचित मुल्य दिलवादो ना तो मेरी पत्ती मुझे घर में प्रवेश्णा करने देगी महराज महराज हमारे जीवन यापन को किवल एक जेही साधन है महराज महराज तनिक दया करो हम पर हमारे बाल बच्चे भूखे मर जाएंगे महराज करके आपको क्या मिलेगो महराज पुपनद भाईया, रंद, मैं तुम्हारी पासी आ रहा था, क्या बात है, कहना भी आयो है, आओ, अंदर आओ, आओ, रंद, आओ, कहा बाद है, सब टीक तो है, ना भाईया, जे है ना आपका काना, जे अपने बाबा का नाम दुबो के मानेगो, तू यहीं बैठ, यहां से हिलेगो ना तू, अरे बड़ा नटखट हूगे हो भाईया, अच्छा, आप जे सब छोड़ो, जे बताओ क्या आप मिलने आ रहे थे कच्छू विसेज पात थी, जो गाउवाले माथूरा गए थे, उनसे कच्छू खबर मिली, ना ना, जो लोग गाउव से गए माथूरा, उन में से अभी तक किसी क्याने की कोई सूचना ना है, तो आप इदर ने चिंतित क्यों दिखाई दे रहे, चिंता की बात तो है ही न अनन्द, सूचना मिली है कि आसपास के गाउव में सूखा पढ़ गए, गवाले अपनी गईयन को चराने दूर वनो में लेके जाया करते थे, और अब तो वहाँ पर भी सूखा पढ़ना आरम हो गया है, ए ना रहेट, तो हमारे गोकुल की क्या इस्तिती है भीया, गोकुल और गाउव के आसपास की जो स्तिती है उसको सोच करी तो में चिंतितु, शिक्रिही उसका आसर हमारे गोकुल पर भी दिखने लगे हो, पधारिये प्रभु, भोग ग्रहन कीजिये प्रभु, ये माराज भी ना बिल्कुल गोप्यों की तरह ही है, हेलस्यम बुलाते हैं, फिर पेलड जाते हैं, मैंने कब बुलायो? जाने का होगो है, दो दिन से काना दिखो ही ना है, हाँ, किसी के घर भी ना आयो, माखन भी चूरी ना की, अस्वस्तो ना होगो, कई चोट लग गई हो तो, हमें चल को देखनों चाहिए, अरे, माखन चूरी के आरोब के बाद, जशुदा हमें मिलने भी देगी क्या दोना से? किन्तू, मौसी, हमें प्रियास तो करनों चाहिए ना? हाँ जानकी को नन्द भवन में प्रवेस मिलगो है, और कोई बड़े महरसी भी आये है, पूजा चल रही है मंदिर में तुझे तो सब पतो है, छुपकर देख रही थी क्या? नाना, मैं तो बस वाँ से आ रही थी, तो द्रिष्टी पढ़ गई मेरी चाहिए जो कुछ भी हो, पर सूचना उपयोगी है क्या पता इसी बहाने, हम सब को परवेस मिल जाए चल काना? चेक आओँगे हूँ, अरुजए अभी तो यही दो काना? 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 क्षमा कीजिएगा नारायन, आज बार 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 अनुष्ठान में विग्ण आ रहा है, परंतु आप तो जानते हैं, मेरी श्रद्धा और मेरी भक्ति पूरी तरह से सच्ची है, शुद्ध है, इसी लिए क्रिपा कीजिए प्रभू, पधारिये! और भोग ग्रहन करके इस भक्त को कृतार्त कीजिए, दर्शन दीजिए प्रभू, ताकि मैं भी मान सकूँ, आप से मिलना उतना ही सरल है, जितना उस बालक ने कहा था. आप तो भक्त वत्सल कहलाते हैं प्रभू, इस भक्त की भी विंती सुन लिजिए, दर्शन दीजिए प्रभू, दर्शन दीजिए. इसी विश्वास और समर्पन की ही तो देरी थी महरेशी. आपके इस परम सत्य को, मैं कैसे भूल गए हूँ प्रभू? अरे, तुम फिर आ गए? अब आप पिता प्रेम और भत्ती से बुलाओगे, तो आना ही पड़ेगो ला? एक ही बात को कितनी बार समझाओं? मैंने तुम्हें नहीं बुलाया. मैंने अपने प्रभूश्री… प्रभूश्री… मैं तुम्हें आपके शीना राएं जाु आम अद्वाश्री… अपी नहीं पैचाना, अपनी शी नाराइन को प्रभू, क्या सचमुच आप मेरे सामने है? आपने सत्य कहा था प्रभू, आप से मिलना बहुत सरल है, पर मैं अबोध समझ ही नहीं पाया, आपको अबोध कहता रहा, अप सामने थे और मैं, मैं पहचान ही नहीं पाया, मुझे शमा कर दीजिये प्रभू, मेरी भूल को ख्षमा कीजिये प्रभू, आपकी पूजा करने के लिए आपको बुला रहा था और आप ही को भोग खाने से मना कर रहा था तो अपतो खिलादोना माराज शी नाराण की इच्छा से पाया, पीतर जाने दूना माराज बुला रहा है इतर तो विल्कुल ना जाने दूंगी मैं, रुक तुझे बता, बाबा ने तुझे आने कैसे दियो? अच्छी मैया, महाराज ने बुलाई हुए मुझे मैंने तुना सुनो है अब जे मती कईयो, कि महाराज ने नारायन को बलाओ है और बालक नारायन का सुरूप होते है मैंने ही बुलाया था, पुतरी महराज महराज अब आप मेरा सब्सक्राइब जानते हैं पर कपिया माया को पता ना चेनने कीजियेगा मैं चाता हूँ कि मैं इनके लिए वो ही बना रोहूँ जो हूँ उनका समान्य सल अल्ला ताकि इनके क्रेम की अमरत वर्सा मुझ पर सदेव वरस्ती रहे महराज जे सदेव ऐसे ना करतो है आज ना जाने इसे क्या हो गओ है जे सैतानी ना थी हसो था जे तो प्रभू की लीला थी महराज आप अनुस्थान पूरा करो अब मैं इसे और विग्न ना डालने दूँगी नहीं पुत्री ये विग्न डालने नहीं अनुस्थान पूरा कराने के लिए आया है मैं आपका सत्य किसी को नहीं बताऊंगा प्रभू आपने मेरी आखें खोल दी मेरे लिए तो इतना ही पर्यापत है मैं धन्ने हो गया जे आप क्या कर रहे हो माराज? श्री नारायन का भोग आप लल्ला को क्यों खिला रहे हो? मैं सदैब कहता हूँ कि जो होता है श्री नारायन की इच्छा से होता है और मैं नारायन की इच्छा को ही न कर रहा था माराज कई भूल से मेरा प्येटना खोल दे थोड़ा समय लगा परन्तु मैं समझ गया पुत्री बालक ही श्री नाराइन के रूप होते हैं मैया देखा माने काई थी ना आज काना ने मुझे एक बहुत बड़ी सीख दी यदि सच्ची श्रद्धा और भक्ती से कोई स्वैम को श्री नाराइन के चरणों में अर्पित करते तो श्री नाराइन बहुत सरलता से उसे मिल जाते हैं कभी कभी एक छोटे बालक के रूप में सामने आ जाते हैं नाराइन को पाने के लिए किसी तीर्थ जाने की आवशक्ता नहीं है और ना ही किसी पवित्र जल में डुब की लगाने की आवशक्ता है इन्हें पाने के लिए चाहिए तो केवल सची श्रद्धा सची भक्ती और पूर्ण समर्पन मैं इसे आशिरवात देने आया था पर इससे मिलकर मैं स्वैम धन्य हो गया हूँ जेब कैसी बाते कर रहे है माराज लल्ला को मिलके धन्य हो गएगा क्या अर्थ है मैं तुम्हें इस निशुल्क वेपार की विवश्टा से मुक्त कर सकता ज़ि गोकुल राज नंद अपने पुत्र के साथ यहां आए थो है बलिहारी जाओ मैं ऐसे मुन्मुन के देखतो रहता न काना मार्क पर चलते समय पीछे ना देखा जातो है सीधा देख वो भी उनकी और जो तुछ पर उल्टा सीधे आरोप लगाती है चल सीधा एक बार चलते समय पेखने देखो क्यों भला क्योंकि हमारा चित बस तो है जशोदा तेरे लल्ला में क्योंकि आपके लल्ला ने हमारा चित चुरा लियो है जशोदा जी वो माखन चोड तो पहले ही था अब चित चौर में बन गो नाना भापी जह ये बोलना चाह रही थी कि काना बिलकुल आप पर गयो है जैसे चित को मुह लेनी वाली मुस्कुराट आपकी है ना वैसे ही उसकी भी है हाँ हाँ जैसे कहरी सुन्दर सुन्दर आखे आपकी है वैसे ही उसकी भी है कस्तूरी सावित्री अब चाहे कित्ती भी प्रयास क्यों ना कर लो मुझे मूर्ख ना बना सकती और जे माखल लगाने की तो आवसकता बिल्कुल ना है तो क्या आप मिलने दोगी हमें काना से पहले ही कही थी ना मेरे घर अब तभी आना जब अपना भूल स्विकार कर लो काना से मिलने के लिए कोई न कोई उपाय तो निकालना ही पड़ेगी एक उपाय है भाबी चाची हम सब ना यहीं बैठ जाते हैं काना कभी ने कभी तो आवे गोई मिलने देने का तो प्रस्नी ना बनता पहले आरोप लगाती है फिर प्रसंचा के परवत पर चड़ाती है इन्हें लगतो है जसोदा भोली है मान जाएगी इस बार बिल्कुल ना मानने वाली मैं पहले मेरे रामू के पीछे पड़ी रहती थी और मेरे काना के पीछे पड़ी रहती है तू क्या सुन रही है तू भी तो उन में से ही है भाबी मैं कल फिर से आ जाओ ना आना तो पड़ेगो एक दिन में रन्नत पूरा थड़ी हो जाएगो चाही कही काना ने आना तो पड़ेगो आप से में आगे बैठी हो अब तेरी तरह हर कोई चापलोसी तो ना करतो है पर कोई न कोई उपाय तो करना पड़ेगो ना काना से मिलने के लिए अब तो बस एक ही आस बची है कि कभी न कभी तो काना बहार आएगो और हम सब उससे मिल पाएंगी सराने कैया आवस्सक्ता ना है भावी नंद भवन में भले ही प्रवेश्मिल कऊऊ है मुझे पर न तो मैं काना से मिल पाई हूँ और ना ही उससे ठीक से बात कर पाई हूँ पर अब मैं कही न चाउ ISO मिले मिना आप सबके साथ यहीं बैठूंगी नंद राज कैसे बताएंगे और किस मूँ से बताएंगे कि हमने अपनी मुर्खता में कैसो बात कर दो भानू, बजरंगी क्या हुओ आप सब लोग इतने चिन्तित क्यों है का हुओ मत्रा में कचू गडबड़ हुई एका चिन्ता मती करो आप लोग जो भी कुछ हुओ है हम सब मिलकर संभाल लेंगे आप सब लोग ठके हुए हैं तानिक विस्तराम कर लो उसके बाद हम बात करते हैं जो आप आओ तो मुझे ही कच्चू करना पड़ेगा मैया में खेलने जाओ बोलो ना मैया में जाओ ना लल्ला अभी छीक आई ना जे सुब संकेतना है कड़बर तो हो चुकी है मैया ये लीजे जल पिरण कीजे लीजे लीजे बानू ठक गए हो गए जल पीलो बजरंगी लो अरे तन की आफसक्ता का तो ध्यान रखने होगो ना लो आप हमें जल क्यों पिला रहे हैं हम पे इतना ध्यान क्यों दे रहे हैं आप हम इस योगे ना है नंदराज हम इस योगे ना है हम इसके योगे नहीं है हम इसके योगे नहीं है यह सब क्या कह रहे हो आप लोग हमने आपकी बात ना सुनी अंदराज आपने कहा था मना किया था आपने पर अधिक धन के लोग में हमने ही उस दुष राक्षस को अपना वचन दे दियो और मतुरा जाके पता चलो कि यह सारा शड्यंत्र उस व्यापारी का ना था उसने तो बस उस सत्याचारी कंस के कहने में यह सब किया आपने तो सीखो है मैया पर सित्य कैसी भी हो जद्धित होना सबाधान ना हो तो पर सबाधान तो चिंतन करने से मिल तो है ना तो मैं जाओ अच्छा बता कचु गरबर हो जाए तो हमारे रक्षा कौन करते हैं? शीनारायन तो तीन बार उनका ध्यान कर ले लला वा मैया मेरी रक्षा के लिए मुझे अपना ही नाम लेने के लिए कह रही हो क्या सोच रहो है कर नारायनारयनारयनारय बस बस अब मैं जाओ जा इसका आर्थ है कि जे कोई साधारन छलना था जे सोची समझी योजना थी आप सभी लोगों को भजाने की इसका आर्थ जे है कि इसके बीचे कोई न कोई कारण अवस्य हो कारण को थो पतो ना है पर कंस ने हम सबको मुक्त करने को एक प्रस्ताव रखो है प्रस्ताव? कैसो प्रस्ताव भानू? बताओ? भानू यदि तुम ना बताओगे तो तो मैं सहायता कैसे करूँगो? उसने कहा है कि वो हमारे निश्वल्क व्यापार की व्यवस्था को समप्त कर देगो यदि विंति करने के लिए आप उसके दर्बार में जाओ तो वो भी वो भी? वो भी क्या? वो भी गानू को साथ लेके वो भी गानू को साथ लेके वो भी गानू को साथ लेखे काना पहले छीक और अब जे कचु गरबर तो अब असे अब सब लोग चाहिए इसराम कीचे मैं देखतो हूँ क्या करना भाईया बैने इन सब से कह तो दी के कि मैं देखतो हूँ क्या करना पर मैं क्या करूँ एक और मेरी प्रजा है उसरी और मेरा लल्ला मैं लल्ला को कैसे लेकर जाओ मैं उस उस अत्याचारी कंज के पास जिसने रानी देवी की पर इतने अत्याचार किये जिसने अपने बहन के बच्चों तक को नहीं छोड़ा वो तो अत्याचारी नहीं नन राक्षर्स है राक्षर्स और ऐसे राक्षर्स के पास अपने काना को ले जाना तो दूर हम उसकी परच्चाई तक अपने काना पर नहीं पढ़ने देंगे और हमारे पास उपाये ही क्या है भाईया गोफियोंने कितने सपने सजोई होंगे अपने सुनेहरे भविस्से के लिए और जब उन्हें सच्चाई का पता चलेगो तो क्या बीटे के उनके रिधे पर आज भानू मत्रा से धन लेके लोटेगो तो मैं सीधा हाट जाऊंगी और जसोदा के लिए एक महंगा सा उपहार लोंगी कच्छुलाब ना होगो मैं भी काना के लिए लोंगी एक विसे सुपहार और इस बार उसे भी में माखन के साथ रख दूँगी ताके काना लोब में आखे बार-बार मेरे घर आवेगो दो दिन से वो किसी के घर ना आयो है तेरे घर आएगो तो बरा जब देखो तब कोई ना कोई प्रस्न करतो रहतो है हमसे पर इस बार दिखेगो तो हमारी प्रस्नों का उत्तर देना पड़ेगो उसे आगाओ अब जे क्या है जे क्या कर रहो है और जे हमें अपना मुग क्यूना दिखा रहो है हाँ जे सब क्या है अब पहले माखन चुरा तो है और अब लज्जा आ रही है तो मुझ चुपा रहो है लज्जा उसे हाए इससे चुड़े क्यों मैं क्यों लज्जा ने लगू पला अच्छा तो जे बता लल्ला कि ए सलोनों सो मुझ क्यू चुपा रखो तुने ताकि आप सब मेरे जलाग भी ना देख पाओ अच्छा ये क्या करें आप सब साहस है तो आखों में आखे डाल कर बात कर मैं ये शुमती मल्या का लल्ला हूँ साहस कुख कुख के भरो है मुझ में पूछो क्या पूछनों है पहले तो जे बता आज किसके घर जाएगो तु चोरी करने चोरी और में आदिक भोला मत बन जे सब कोटुक जशुदा जी के पास चलेगो यहाँ ना चलेगो पस इत्ता बता दे का ना आजकल माखन खाने का मनना होरो है या पकड़े जाने से भाईबीत होगो है तु बचुडों को उनका अधिकार दिलानों अनुचे थोड़ी है दोद्दै माखन पे पहला अधिकार वालक को कोई होतो है इसलिए भाईबीत वो हो जिसने कछू अनुचेत किया हो यह सुदा भाईबी अब क्यो भाईबीत होगो भाईबीत का हुआ मैं तो बस जा रहा था अच्छा मान लियो कि भाईबीत ना हो रहो है अब जे बता कि हमारे घर क्यों ना आ रहो है हमने जो सुदा भाईबी से तेरी बात बता दी इसलिए ख्रोधित है क्या मैं मटकी उपर लटकाती हूँ इसलिए ना आयो मेरे आगा माखन अच्छा ना लगो क्या किसी के आँ माखन बच्छोई का है जो आओ सारा का सारा तो दे दियो उसमें पारी को अब भूल की है तुफल मिले गोई ना वा लल्ला चोरी तू करे और भूल हमारी ना अब बुरा मानने या चिंता करने से कच्छो लाबना होगो हम कहां बुरा मान रहे और चिंता भी ना करें जब मैं अबास हो जाए वा भूल होई है तू से मान के सीख लेनी चाहिए सही है लल्ला इत्तो माकन चुरा तो है उपसे ग्यान भी देतो है मैं तो बस कोई बता रहा था चाची चू मैयाने सिखायो है जा और क्या-क्या सिखायो तेरी मैयाने यही कि पर स्थिती क्यासी भी हो चिंती थुना सबाधान ना हो तो सबाधान तो चिंतन गरने से ही मिलतो है अरे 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 जिम आखन छोड़तो हमें ही उपदेश देगे भागो वो देखो ये सब लोग इतने गंबीर क्यों दिख रहे हैं जैसी ये बात गोपियों को बता चलेगी भागो तक ये बात पहुचने में अधिक समयने लगेगो और नारायनी जाने उसके बाद बहू के मन पर क्या भी देगी कहीं वो कहीं वो फिर से खड़े निर्णा न ले ले बड़ा निर्णा तो आज मुझे लेनो होगो भाईया मुझे जै निर्धारित करनो होगो के ये सुदा कुकंस के बारे में क्या क्या बतानो है और कैसे बतानो है और मुझे जै भी सोचनो होगो के मुझे क्या करनो है बाबा हुने का दाइत्व निभा कर अपने लल्ला की रक्सा करूँ या या राजा हुने का कर्तव्य निभा कर अपनी प्रजा के हिप को अधिक महत्व दू नारायन ही जाने के इस तो विधा का हल कैसे निकले हो अब तो वो ही बचा सकते हैं भाईयो स्थथूप-चा-चा-ब्रजा-बंदफ और के भाईयो स्थथूप-ब्रजद या या कि अधिका दो भाईयो ये तो बनको लड्डू जैसो है और ये गुटकी डली खाव की किनान खाव। फूर्दीवी का प्रसादी थो है थोड़ी सी खाई ली तूँँ ये तुमने क्या क्या का ना मिट्टी खाई नो तुमने तुमने मिट्टी तू तो मिट्टी को ये माखन से खाव गो का ना कि ती भूक लगी थी तो किसी की यह जाके माखन का लेता बल्राम ध्यान रखियो कि जे फिर से मिट्टी ना खाई यदि तुने फिर से मिट्टी खाई ना तो तेरे दाओ मुझे सब बता देंगे चल चोटी मा के पास जाओ हम कर दूसरे के साती है ना इस पर मैं तुमारा साथ नहीं दूंगा चोटी मा को वच्चन दिया थाना मैंने कि अधि तुने फिर से मिट्टी खाई तो मैं आरज से बताऊंगो बल्रा कारा की चुगली करेगो तू आमारी एक्ट्याद टूट जाएगी बस कोई बिच में नहीं बोल्राज हमें नंद बहुत जाके नंद राज और जशोदा से अपने भूल की माफी मांगनी चाहिए इससे पहले की कोई और जाके कचुका ही मुझे स्वाहिम ही एसुदा को सब कुछ पतानो हूँ को चोटी माँ चोटी माँ मल्राम क्या हो को लला सब ठीक तो है ना खोटी में आज ऒगा लला बता खोटी माँ अपने काह चाना कि यह अधी मिट़ी खाये तो मैं आपको बताऊ कानहा, ज़्य मैं क्या सुन रही हूँ? तुने मिट़ी खाई मैं या मिट्टी के बारे में पूछ रही है पर मैंने तो बू दीवी का सुट प्रिशाद खाया है मैं कचो पूछ रही हो लल्ला उत्तर दे तुने मिट्टी खाई है कि ना तो क्या मैं असत्ते बोल रहा हूँ मैंने सुन देखाया चोटी मा कि अकेले बैठकर मिट्टी खा रहा था आप सबसे पूछे इन्होंने भी तेखा था वाँ सुख के सखावने दू काटी साथ छोड़ दियो मुझे तुछ से सच सुन्नोए का नहां बता तुने मिट्टी खाई है कि ना जूट बोल रहो है सची सची बता खाई है ना मैया मैंने मिट्टी ना खाई इधर आ तो फिर मुझ खोल के दिखा दे अपनी मैया को क्यों अब क्या होगा तुने मिट्टी तो ना खाई तु दिखा दे कि जेसा बसक्ति बोल रहे है कानहा मुझ खोल मुझ खोल लल्ला मुझ खोल के दिखा दिखा मैया को अ कानहा मैं जा खाई कानहा तुने मिट्टी तो रुझ खोल के दिखा इघ्टी तो रहे है कानहाई और वैंग क्यों की जा लेकी झाना जाल कई नाल को फिर दो ग्रे औरवनील ही नाल के राल को नाल का इसी पैस झाल कर दो कर दो कर दो काना हे नारहेड यह कैसा आग बुद्रिश्य है काना के मुँ में सम्कून प्रह्मान पर इसका आर्थ क्या है क्यों दिखाया उन्होंने मुझे ये सब क्या बताना जाते हैं मुझे वो ये सब कुछ ना कुछ कारण तो आवश्य है लगता है मुझे मेरे इन प्रश्णों का उक्तर मेरे काना के पास जाके ही मिलेगा कितना भी सत्रक को जाओं कोई ना कोई भूल हो ही जाती है पिछले बार तो बाबा ना संवाल लिया था अब महिया क्या करेगी छोटी मा काना क्या हो क्या ही थे महिया और जाओना महिया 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 जाओना काना जाल्ला महिया क्या हो को आपको आप ठीकतो हो काना मुँ खोलके दिखा दिखा महिया को इसमें तो मस्पिंटी है तो जो मैंने देखो वो क्या था सुपन था मेरा या कोई ब्रामू हुआ था हाँ लला इससे पहली की महिया में सत्य समझ जाए मुझे सिट्टी को समभालना होगा मुझे छमा कर दो मैया आपको दुखी करो मैंने पर मैं सची कह रहे था मैं मिट्टी ना खाई बस पूदीवी का प्रसादी खाया था आप क्यों होगे तो अग्ये से ना कहूँगा सची बस बस लल्ला बस इस में रिसे सकती ना हो सकती ये तो इत्ता भोला है कि मिट्टी को पूदे वी कर प्रसाद समझ के खागा पूजे छमा कर दो मैया जे दूसरी बार हुआ है मेरे साथ क्या मैं पावली हो गई हूँ ना ना मैं तो पूरी तरह ठीक हूँ फिर क्या कारण हो सकतो इसका अरे प्रसाद का समय हो गवे है और मैंने अभी तक कच्छों बनाव भी ना है अज फिर से गुड़ ही चड़ाना पड़ेगो मैं आए दिन भूग में गुड़ चड़ा रही हूँ अब असे ही इसलिए मिट्टी को गुड़ का प्रसाद समझ कर खागो मेरा काना मैं समझ गई लल्ला वो अकेले बैठके मिट्टी क्यों खा रहा था चल मुझे छमा कर देओ प्रभू अपनी ममता में लल्ला की आवसकता को सबसे अधिक महत्वर दे रही थी मैं इसी कारण से आपके भक्ती में भूल चोक हो गई पर आप तो साक्षी हो नेरे मन के भीतर आपके स्रद्धा और भक्ती में कचु कमी ना है पर हां कर्म कांड और वेधी विधान में उच नीच है तो अनूच थी पर आज जो मैंने देखो है न उसने मुझे मेरी भूल का आभास करा दियो है नारायन मया चुप चाप आज जोड़ करके पूजा कर तर क्या दिख्रो है नुरा ताकि नारायन तुझे सट बुद्धी दे इस रिस्टी में जो भी होतो है ना लला सभी नहीं की इच्छा से होतो है और हम बार बार अपनी अज्ञानता के कारण इनके विधान पर प्रस्ण उठाने लगते हैं हम जे भी ना सोचते कि प्रभू की लीला पर संदेय करने का अधिकार ना है हूँ समस्या चाहे कित्ती भी बड़ी क्यूं ना हो सही समय पर नारायन सही मार्क दिखा ही देते हैं जैसे आज उन्होंने मुझे दिखा हो है आज आपने मेरी आखे खोल दी नारायन पती, संतान, परिवार सब महत्वपूर्ण होते हैं पर आपकी भक्ती भी उत्ती महत्वपूर्ण होती हैं अपसे इस बात का पूरा ध्यान रखूंगी मैं सच्ची निस्था और भक्ती से आपकी पूजा करूँगी भोग, अनुस्थान और सेवा करूँगी वैसे नारायन सच्ची बात तो जे है कि सब इसी के कारण हो रहो है इसके कारण आजकल मुझे समय ना मिलतो है निस्कूरा क्यों रहो है रहे आज जोड प्रार्तना कर कि नारायन तुझे भी सही समय पर सही मार्ग दिखाए ताकि तुझे मिट्टी वाली भूल दबारा ना दोराए आजोड आपको मुझे भी सही मार्ग दिखाना हो वप्रुप एक और मेरी प्रजा है तो दूसरी और मेरा लल्ला मैं किसका हिट साथ हूँ किसी एक का त्याद कैसे कर दू मैं मैं प्रसाद दोला क्यूं? मिट्टी ना खानी? नहीं लल्ला आज के बाद मिट्टी को गुड समझने की भूल मती करियो समझ आई जा आप विस्राम कर आप लूजी मुझे ना आप से बहुत माधोपून बात करनी है ना कानहा के मूँ में फिर से ब्रह्मान देखो है नारायन के आसिरवाद और सहायता की आवसकता है इसका क्या अर्थ है? और आप इत्ती चिंता में क्यों लग रहे हूँ? स्व्यापारी ने हमारे वोकुलवासियों के साथ चल कियो है यह सोथ जान बूचकर उसने सभी को लोग के जाल में फसायो हूँ और जे सब्द उसने कियो है किसी और के लिए किस के लिए? बताओ जी, किस के लिए? कंस के लिए उसे कंस नहीं भीजा था या क्या देख रहे हो, तुम इसके योग्य हो पर्मानन अपनी गुद्धि मता, चतुराई और कुशलता से तुमने इसे अर्जित किया है महराज की जै हो महराणी प्राप्ती, महराणी अस्ती हमें तो लगता है कि पर्मानन को हमारे मंत्री मंडल में होना चाहिए महराज पर्मानन, जिस प्रकार तुमने गोकुल वासियों को अपनी चतुराई के चकर्वियों में फसा दिया अधबुत था वो, अधबुत आप बस आग्या दीजिये महराज, ये सेवक पालन करेगा आज गोकुल आपके चर्णों के नीचे आगया है कुछी समय में, पूरा संसार आपके पेरो तले होगा आपको सच में लगता है महराज, कि गोकुल वासियों अपने वचन का पालन करेंगे और जीवन भर अपना दूद, दही, खी और माखन, हम इन शुल्क देते रहेंगे बोले हैं वो, भक्त है, और यही उनकी सबसे बड़ी दुरबलता है और यही दुरबलता उन्हें विवश कर देगी और उससे भी आनंद की बात है ये, कि उनका राजानंद अपनी प्रजा को जीवन भर कस्ट सहते देख नहीं पाएगा और दौड़ता हुआ, भागता हुआ, जहां आएगा मेरे जटनों में अपने उस पुत्र के साथ और वो तो महराजा है ना, उसे कच्चु कमी है क्या फिर हमारे भोले भाले गोकल वाच्चो को क्यू पसारो है जे नाना, बात कच्चु और है सच्ची सच्ची बताओ क्या चाता है वो, कई बाबा ये ना बता दे, कि पन्स मामा ने ये सारा जल मुझे मथूरा बुलाने के लिए रहचा है, बया की ममता भेय में बदर जाएगी उपर से देखो, तो बस दूद दही माखन का छोटा सा चल है, पर इसके पीछे कोई बहुत बड़ा सड़े अंत्र चुपा है इसका आप जानते हो ना, क्या है मुझे ना बताओ के बताओ बताओ जी यह सुदा वो चाहतो है के मैं दरवार में जाओ और साथ ले जाओं साथ ले जाओं? बाबा क्या करे हो संबालो? किसे साथ ले जाओं? गाउवालों की दया की पुकार को उनकी सहायता की गुहार को उसने कहलवाई है कि मैं हाथ जोड़कर उसके सामने बिंती करूँ तभी वो गाउवेलों को इस उन कुदपात देने की विवस्ता से मुक्त करे कूँ अब मुझे समझ ना रो कि मैं क्या करूँ जब हम एक चु समझ में ना आये ना तो सारी चिंता स्री नारायन पर छोड़ देनी चाहिए जी तुम सत्य कहरे ही वैसो था सारी चिंता नारायन पर ही छोड़ देनी चाहिए अब वही मार्क दिखाएं गे जी सारी गोप्यों पर तो बड़ा संकट आगा उचे अब तो इनका मन भी करेगा तो हिचक के बारे मेरे पास ना आएंगी बाबा तो पूरी तरह भूल गए है प्रभो कि सच में आप कौन है हाँ मुली इस समय मैं उनके लिए किवर उनका लड़ा हूँ पर आपके पास उन्हें इस चिंता से मुप्त करने का उपाई है प्रभो है ना और मुझे बताओ कि क्या करनो है कैसे करनो है आज मुझे आपके मार्क दरसंग क्या हो सकता है प्रभो मुझे मार्क दिखाई है भाबा और राजा हूने की तुविधा में मैं बटा जार हूँ मेरे इस धर्म की नौका जो जन्जावात में फस गई है उसे पार नगाई है नाराएं रक्सा कीजे नाराएं हुआ है सबीजने, हमें और वाली, हमें नदेवासलेमा बारा हमासलेमा सालिगरम यही तो अमें रखा था मैने कहा गिर गिरे भिखा कहा च्ला गूँ मैने तो यही रखा था काना, तु यहां क्या कर रहु है? सालिगराम देखो तुने छे, तेरे मुह में क्या है? काना, तु नहीं तुने सालिगराम मुव में तो ना ले लियो? हे ना, छमा करना अबोद भालक छे क्या करो काना, तु ने तु ने, तु बाहर निकाल सालिगराम लल्ला, छे अनुचित है यदि वो तेरे कंद में चला जाएगो तो तेरी सांस लाला ला बाहर निकार अच्छो बालक है न तू अरे तेरी मैया को पतो चलेगो न तो वो कहेगी कि ना तो प्रजाव का ध्यान रख सकते हो नहीं अपने लाला का लोब की फंदे में चार ओर से जकड गये थे हम अब इसे के स्वाप ने देखते देखते अपनी जीवन का सबसे बड़ा भूल कियो है हमने यशोदा और नन भाया ने आप सबको समझाने का कितना प्रयास किया था और यहां तक की छोटे काना ने भी हमें कितना समझाया लेकिन हमने ओ दुस्ट व्यापारी को अपना सारवचन दे दियो मुझे तो सबसे पहले अपने घर में बिठा करी समझाया था उन दोनोंने कही थी कि कोई किसी भी वस्तु का दुगना मुल्य क्यों देगो पर मैंने उनकी एक भी ना सुनी आप ही बताओ रोहिनी जी जी अब किस मुझे शमा मांगोंगी में जशुदा जी से शमा मांगने की कोई आप सकताना खाना महत्वपूर्ण बात तो जे है कि तुम सबको अपनी भूल का आभास होगा और उसका पश्तावा भी पर अब तो बहुत देर हो गई है जशुदा जी अब क्या होगों जिस सुनेरे भविस्स के लिए हमने उस कप्ती व्यपारी के सामने अपने नारायन के नाम का वच्चन दिया था उसने वही भविस्स लेके राजा कंस के पाव के नीचे रख दियो है संतुस्ट सुखी जीवन जी रहते हम बच्चडों को उनके भाग का दूद मिलता था हमारे बच्चे जितना चाहे दूद दही माखन खाते थे अब उनके मूँ का निवाला चीन कर उस दूस्ट कंस को देना पड़ेगो जिच्ची ना नारायन के क्रिपा से तेरी जसोदा जिच्ची के पास गईयों की कमी ना है मैं अपने घर का सारा गौधन पूरे गाउं के साथ बाटोंगो किसी भी बालक के मूँ से निवाला ना चीनेगो नारायन के क्रिपा से गोकुल का एक भी प्रानी बन चितना रहेगो हाँ नहीं तो मेख खाना दावा का कहना मानले काना तुझे नारायन की सोगंध है वो सालिग्रा मुझे दे दे जे क्या करो लल्ला तुने ऐसे भी कोई करतो है क्या लल्ला मैं पहले से ही तुझे लेकर खितना चिंटी थूँ अच्छो पतो है तुझे शमा करना प्रभू अच्छो निए यहा इनकी मूर्ती पहां गी तुझे तुझे द। यह क्या कर लोए लल्ला यह लडीनकी मुर्टी का लोगी किनonst classroom video कि अजयान अजयां दो एतन सुखज़ मैंने ना कानहा के मुँँ में फिर से ब्रह्मान देखो है, मैंने तो जे भी देखो कि स्री नारायन गोपुल में हर स्थान पे है, जहां देखो वही नारायन जिनके मुख में त्रिभुण है, जो सारी स्रिष्टी का संचालन करते हैं, मैं उन्हें की चिंता करना था रभू, प्रभू, पहर भी आप है और भीतर भी मुझे एक शमा कर दो, प्रभू, शमा कर दो इस सांसारिक माया में आकर मैं भूल गया था, जिनके पास सारी समस्याओं का समाधान है, जो किसी भी संकट को घर भर में समाप्त कर सकते वो तो पेरे सामने ही है समस्या कैसी भी क्यू ना हो, चिन्ता समाधान नहीं, बाधा होती है इसलिए चिन्ता मत कीजिए बाबा मैं तो सदेव ही कहता हूँ मनुष्य को कठिन से कठिन परिस्तिफी में भी चिन्ता से दूर ही रहना चाहिए यदि व्यक्ति अपना सारा ध्रान अपने कर्मों को पूरा करने पर लगाए तो वो बड़े से बड़े संकट का सामना भी सहजी करता है और वैसे भी, मेरी पूजा वही करते हैं जिन्हें मेरे अस्तित्व पर विश्वास हैं इसलिए उन्हें भी विश्वास अवश्य रखना चाहिए कि मैं अपने भक्तों का साथ अवश्य देता हूं मैं आपके साथ ही हूँ बाबा जीवन पर उसके साथ व्यापार करने को वचन दियो है उसका क्या जशोदा पर उस दुष्ट कंश और उसके व्यापारी ने जो समस्या उत्पन की समस्या है तो समाधान भी हो गोई मैंने तो कही थी न मौसी जो हमारे समझ में ना आए उस समाधान का दायत में अगवान नारायन पर छोड़ देनो चाहिए यह दिखो यह आभूशन मोती यह स्वरन उपहार में देने का सामर्थ्य किसके पास होगा कंत माराज तुम देख लिना मैं इस घर को महल बना दूंगा सब जटक लूंगा काना तुम तो अंतर यामी हो सब जानते हैं बताओ ना कैसे मैं गूगलवासियों की साहिता को कोई उपाई सुझाओ तुम्हारी ये रहस से मैं मुस्कान बता रही है के तुम्हारी लीला पहले से ही आरम हो चुकी है ना अपने कंगों का फल सभी को बोगना ही पड़ता है बापा चाहे वो अच्छा हो चाहे वो पूरा तुम सभी चिंता मती करो जो अन्य व्यक्तियों के साथ बुरा करतो है ना उसके साथ देर सवेर बुरा ही होतो है और जिस हाथ से उस सड्यंत्रकारी ने तुम सबका दूद दही माखन लियो है ना जल जाएंगे बो हाथ जल जाएंगे बो हाथ दोनों पिता पुत्र का इसी से स्वागत करूंगा अचानक गदा में ताप कैसा मेरे हाथ चल रहे हैं और वो व्यापारी जो तुम सबके सांथ जीवन में भूचाल बनके आओ है स्वाएम सांथी से थोड़े ना बैट पाएगो अरे उसके जीवन में उस सड्यंद्र से बहुत अधिक भयंकर भूचालाएगो स्वामी यह अपने अप किसे उबलने लगा लगतİ है लिए अर ignorगा है लिए उसाथ खाएगो स्वामी, आप इस धर को महल बनाने का स्वापन देख रहे थे, लेकिन ये खंडर बन गया आप जिसके साथ मेत्री का संबंधि इस्तापित करके आए, वो कोई महान समराट नहीं, दुष्ट है दुष्ट? उस व्यापारी ने दुष्ट कंस के साथ मिलके भोले भाले गाओं वालों का भोजन छीनो है न? देखना, उन दोनों के भोजन में कीरे पड़ेंगे को आमी, आप गार गया, जिरिका गा साधन गया, अब क्या जाएगा, अमारा जिवन? मारा इख गंज का उफार, अभुष्ण वाला संदूख में उनने मिल कर तुम सब का दूद दही मांखन सच्छा धन चीने का प्रयास करो अब देख न उन दोनों का धन उनके अभूसन वङके बन जाएंगे कंकर पत्थर हो जाएंगे सब हैसा योगा महिए मेरे ग्राक लेकिन स्वामी ये इतने क्रोध में क्यों दिखाई दे रहे हैं विष्णु विष्णु ने किया है ये सब कर्फ ने जो किया है उसका डेंट वो अवस्व होगेगा इसने गाई किसने कहा ये किसने कहा ये किसने कहा मैंने पुछा किसने कहा ये तुम जिसे जूंड रहे हो वो मैं विष्णु अफ्तार का चाहता है तु तुमारे यूद मुच्छे दाकन और मेरे भोले भाले भक्तों को अपने जाय में फुशा कर तुमने सारी सिमाये पार कर दी अब जब तक तुम गोकुल के गवालों को अनुचित प्रपार के अत्याचार से बुक्त नहीं कर देते तुमारा और अन्या सभी सर्यंते कालियों का सामर्च, वैवा, बल, सबकुष नश्ट थोदा चली जाएगा और तब तक अपने पूर्वर रूप में बापिस नहीं आएगा, शब तक तुम उन लिड़दों सोखो, जीवर या अपन का अधिकार दोटा नहीं देते महराज दूद दही माखन सब कुछ पूरी तर से सड़ गया है महराज, सारा अनाज, फल और सबजियां सब नश्ट हो चुकी है महराज महराज, महल का सारा पेजल दूशित हो चुका है चल है ये, ओ विश्णू अफ्तार हमें अपने माया जाल में पसा रहा है ऐसी सड़ी हुई मिठाईया मैंने आज तक नहीं खाई है खोएकी नई पत्थर की बनी है ये, उससे भी कड़ी है तुम्हारी ये मिठाईया आज के बाद कभी मिठाई नहीं लेंगे जो बुरे करम करते हैं, उनकी साथ बुराई होता है और अच्छे करम करने वाले को अच्छा ही मिल दिये आप अपना करम कीजिये बाबा, आपकी चंता अपने आप दूर हो जाएगी और हाँ बाबा, शिकरी आपको एक बड़ा दिन्न लेना होईगा स्वर्ण रखियेगा, जो होता है वो अच्छे के लिए होता है बाबा महिया आ रही है, क्या करूँ? कच्छू सुजाओ दूरा बाबा, जिससे महिया मुझे ऐसे नहीं देख पाई सुनो जी, आपने पुकार लगाई थी क्या? तुम उसको रा क्यों रहो है? और आप भी बदले-बदले से दिख रहे हो पूजा करके तने एक सांती मिली ना? सांती ही ना है असुदा प्रभु नारायन ने मुझे समस्या वो समाधान मी दे दियो मैं बस अपना कर्म करूँ गो कलकंज से मिलने बथुरा जाओंगो दे उस दुस्तत्याचारी से मिलने जाओंगे आप? ना ना मैं आपको उससे मिलने ना दूँगी देखो ना आपने कैसे हमारे गाउवालों को फसाओ है उसने अवस्या आपको भी उसी उदेश्य से सुबला रहो है आप मुस्कुरा रहे है प्रभू उस दिर पहले ही तो मैया सभी को मुझतर अर्थात शी नारायन पर विश्वास करने की सी देकर आई है अब देखो से बें जिन्ता करिया ये जिन्ता मती करो ये सुसाओंगो मुझे स्री नारायन किसी भी जाल में न फसने देंगे वो तो यही है हमारे साथ यही है इसका क्या आर्थ है जी तुमने कही थी ना के तुमने उन्हें हर जगे देखो हमारे घर में गोकुल में तो इसी लिए तुम चिंता ना करो पुझे अपना कर्तवे करने दू कल भूर होते ही मैं मत्हुरा निकल जाओ अता तो चले वो हमसे चाहतो क्या है दंद राजने निर्ला लियो है कि वो इस बार कंसे मिलने अकेले ही जाने वाले है पहले ही वो गाओं वालों से सारा दूद दही माखन हडब चुको है अब आप और मठ्किया क्यों ले जा रहे हो उस दुस्ट के लिए यह सुधा वो दुस्ट है अत्याचारी है पर है तो हमारे महराजी न वैसे खाली हार थोड़ी न जा सकतो तुम अपना ध्यान रखना सुनो जे मुझे पतो है कि मुझे स्री नारायन पर विस्वास रखनो चाहिए बलकि मैं पी तो यही समझा रहे थी इन गोपियों को पर बता ना क्यों मुझे लग रहो इसके पीछे उसका कुछ बहुत बड़ा सड़ी अंत्र है ना तो आपको अकेले क्यों बुलाता वो मैं जानता हूँ यह सुधा उसना मुझे क्यों बुलायो है पर मैं तुम्हे ना बता सकतू मैं ना चाहतू कि तुम चिंता करो राजा होने के नाते यदि मेरे कुछ करने से मेरी प्रजा का हित होता है तो मुझे वो करना पड़े गो यह सुधा फिर जाए वो मुझे कितना ही अपरिये क्यों ना लगी यह ना रायन मेरी दोविदा दूर करो कुछ ऐसा करो कि इन्हें जाना ही न पड़े उस दुस्ट के सामने जेटी सुबे कौन हो सकतो है मैं देखतो पूर्णा मासी आप जैसोदा पूर्णा मासी इतने दिनों बार क्या होगा मासी सब कुछ को सलतो है मैं तो बस इतना जानती हूं नंदर आज ये लोग आपसे मिलना चाहते थे कौन? इतनी सुबह आप सब यहां? यहां होगो? हमारे भोले भाले गोकल वासियों का फसाने के बाद यहांने का साज कैसे करो तूने? क्या सोधा? पूछो जी, पूछा इससे, यह क्या करो यहां? इनकी जे दसा आप सब ने तो ना की नहीं नहीं इनमें इनका कोई दोस नहीं है हमारा बस चलता तो इससे भी बुरी दसा करते यह सब तो मेरी करनी का फल है नंदराज जी, इसके किये का डड़ मिल गया है मुझे एक्षमा कर दीजे नंद महराज, बहुत बड़ी भूल हो गई मुझसे मैंने इन सब गावालों को फसाने का शडियन महराज कंस के कहने पे किया था वही मेरी भूलती मुझे ख्षमा कर दीजे महराज बहुत सिग्र बुद्धी आ गई तुमें मैंने आप सब को लोग तीचाल में फसाने का प्रयास किया सच तो यह के मैं स्वयम लोब में घ्रस था सब कुछ अधिक से अधिक धन के लिए किया था मैंने सब कुछ को दिया मेरा भोजन सड़ गया मेरी मीटाहिमी कीडे मकोडे पड़ गया मेरे स्वरन अभुशन मूती सब कंकड़ पत्तर वन गया अवश्य ही इसका कोई नया चल है जे नहीं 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 मेरा कोई चल नहीं है मैं सत्य बोल रहा हूं मैंने कही थी ना स्री नारायन हमारी सहायता अवश्य करेंगे दूस्ट और अत्याचारी का दूत बन के आया था ना जे तो होना ही था स्वयम स्री नारायन ने न्याय करो है हमारे साथ आप बिल्कुल सही कह रही है वैसे तो कर्मों का फल मरने के बाद मिल दा है लेकिन आपके श्री नारायन ने मुझे इसी जन मेरे कर्मों का फल दे दिया कर्मों का दंड दे दिया आपका बहुत बहुत धन्यवाद स्री नारायन बहुत क्रिपा की हुआ आपने पर इसकार्त जेन आये कि हम समने आपको छमा कर दियो है मैं यहां क्षमा के लिए नहीं आया हूँ नंद रहा हूँ तो फिर किसली आया है मैं तो इन भुले भाले कोप गोपियों को इनकी छपत से मुक्त कराने आया हूँ पर इन सब ने वो छपत अपनी इच्छा से ली थी आप उसे कैसे मुक्त करा सकते हैं और एक शपत दिलवाकर आप लोगों ने भगवान श्री नाराण को साक्षी मानकर ये शपत ली थी कि आपका सारा दही, दूद, खी, माकन आप केवल मुझे और मुझे ही देंगे आज उसी भगवान श्री नारायन को साक्षी मान कर मैं आपको शपत दिलवाता हूँ कि आपका सारा दही, दूर, घी, मांखन उसमें से एक गण भी आप मुझे नहीं देंगे उतीक्सा क्या कर रहे हैं आप सब्सक्राइब आप सब्सक्राइब जशुदा जी अपने सही कही थी, हम बस्री नारान पर विश्वास रखें तो सारे कारिया सज जाते हैं मुझे आसा है कि आपारी जी की तरह आप सबको भी अपनी सिक्सा मिल गई होगी हाँ नंगराज, अब हमें अपनी भूल से सीख मिल गई है अब हम कभी भी किसी के लोग के जल में ना फसेंगे जब मैं अबास हो जाए, बाब भूल होई है, तो उसे मानके सीख लेनी चाहिए हाँ हाँ, इस घटना से मुझे भी सीख मिल गई है मैं भी जे शपत लेती हूँ कि आज के बाद सारा का सारा दूद दही माखन इस पर सबसर पहला अधिकार गाय के बच्छडों पर ही होगा सीख समझ सभी ने जैसे ही ली शपत की अब लोब करेंगे नहानी से भी अधिक मिला है माखन बहरा देखो कृष्ण लीला देखो कृष्ण लीला हां और हम दोनों भी स्री नारायन की सपत लेते हैं दूद दही माखन बेचने के लिए हम बाद में बचाएंगे और पहले अपने बालकों को पेट भरके खिलाएंगे माखन प्रसाद की मट्की आप मंदिर से चड़ा के लाई थी वो पूरी भरकी है और माखन निकल निकल के भैरो है इसलिए बड़वोलो के लातो है तू फिर कहने लोगों कता कहानी माखन अपने गर पे भी ऐसा ही हो रहा है यह सुदा ओ देख तुम्हारी माखन की मट्कियां मैंने कहा तना आप सभी पर स्री नारायन की विशेश कृपा है जैसे ही आप सबने अपनी भूल स्विकार कर ली भगवान ने आपके माखन की सारी हानी पूरी कर दी यशो मती मैया के नंद लाला मैया सलोना कौन से काना पे विश्वास करूं मैं? उस स्याने पे जो कुछ ही समय पहले अपनी लीला दिखा रहा था या उस निर्दोस पे जो आसपास की हर घटना से अन्बिग्य बैठो है तो क्या इसका अर्थ ये है कि जब हम अच्छा करम करते है तो हमें पुण्यलाव होता है और जब हम बुरा करम करते हैं तो हमारी हानी होती है हम पराजित हो जाते हैं झार्भ्म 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 अस्ति प्राप्ति मैंने कहा था ना ये सारी माया उस उस विश्णू अवतार की है अरे वो तो इतना भी शक्तिशाली नहीं है कि अपनी ही माया का प्रयोग पर्याप्त समय तक कर पाए और मुझे वराजे स्विकार करने पर विवश्च कर पाए किन्तु तुमारे मुख की भाव भंगिमा तो कुछ और ही कथा कह रही है क्यों सत्य कहना मैंने महराश सब कुछ पहले जैसा इसलिए हो गया क्योंकि क्योंकि क्या ये ये उस विश्णू की माया थी और क्या हमने व्यपारी पर्मन को गोकुल भेजा था हमने व्यपारी पर्मन को गोकुल भेजा था ताकि वो गोकुल वासियों को अपने साथ व्यपार करने के बचन से मुक्त कर सुखे मेरी याज्या लिए बिना मुझे बिना बताए मेरे लिए हुए निर्णे को पलटने का साहस भी कैसे कर लिया तुमने हमने आपकी ही विचाधारा कानुसरन किया है महराज। आप ही कहते है ना जब जीवन पर संकट हो तो अभिमान अर्थहीन होता है। और जब प्राणों पर बनाएं तो सम्मान, स्वाभिमान सब मिर अर्थक होता है। धोक और प्यास से आप तो दुर्बल हो ही जाते महराज। पर आपकी सेना और सेवक अपने प्राण बचाने के लिए आपसे दूर हो जाते है। आपके और उस विश्णु अवतार के बीच चार वर्षों से चलते आ रहे हैं इस संघर्ष में ये एक छोटी सी जड़प है महराज। और यदि हम ये जड़प हार जाते तो शेश युद्ध करने के योग ये भी नहीं बच पाते। जब आप पूरी तरह से अकेले शारेली क्रूप से दुर्बल और असहाय होते और तब वो विश्णु अवतार वो बालक आप पे प्रहार करता तब आप क्या करते महराज। आत्मरक्षा अवश्चक थी महराज। क्योंकि शत्रू पर उसके वार से भी अधिक घातक प्रहार करने की योजना तब ही बनाई जा सकती है। चप्तन और मन दोनों पूरी तरह स्वस्थ हो। सच्ची बताओ, जैसाब आप इने क्यों है ना। आप बोर दूर से आई हो ना। मूट लगी होएगी। मैं माखन लाओ। आज पूरे गोकुल में माखन देरो है। इसके पीछे आपी की लिला है ना। मैं आपी माखन लातू। ये लिजी है। बताओ ना। पूरे गाओं में प्रसनता की बैयार बह रही है। हर ग्राम वासी के मुख पर हर्श और उल्लास दमग रहु है। जे सब आपी का चमतकार है ना। बताओ प्रभू ये मही माखी की है ना नारायन। धरो माप ये आतों दिख्राओंगा आको। बताओ ना प्रभू आप लालन करवाने आये हो। ये सब का पालन करने आये हो। बोलो ना प्रभू बताओ ना हो। बताओ ना हो। या जग पाला बननल लाला मन को हरने आये हो। आये हो लालन करवाने या पालन करने आये हो। नैनों से देखूं तो दिखते क्रिश्न है। मन से देखूं तो हरी दिखे। अपनी निलीनाओं के कारण सब के मन हों बसे। ताना आपको कहके पुकारो या बोलो भगवान कहो। माता की मतादो आपको या फिर मैं प्रणाम करो। प्रेम में सबको आये रमाने या रमने चले आये हो। हाए हुलान करवाने या पालन करने आये हो। या जग पाला पननंद लाला मन को हरने आये हो। मन को हरने आये हो। आये हो। सुप्रियरे आये हो। आये हो। आये हो। आये हो। झाल